हे फैमिली, मैं रश्मि स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल statesflavor पर। तो गाइज आज एक स्नैक रेसिपी बनाएंगे जिसके नाम है egg pakora. ये बहुत ही टेस्टी एंड इजी बनने वाला रेसिपी है, खास करके इवनिंग स्नैक्स के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसे देखने के लिए वीडियो की एंड तक बने रहिए मेरे साथ। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर, और आप मेरे चैनल पे न्यू हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर रखने के लिए बिल्कुल मत भूलिए, ताकि मेरे वीडियो के आने वाले जो भी नोटिफिकेशन है आपके पास जल्द से जल्द पहुंच सके। तो बिना देरी करे शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी। अंडे की पकौड़ा के लिए हमें आलू की मसाले चाहिए, तो इसके लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो देख लेते हैं। तो ये पाँच उबले हुए आलू है और ये एक मीडियम साइज़ प्याज है बारीक कटी हुई, एक चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट, दो चार कटी हुई हरी मिर्च, ये थोड़ी सी करी पत्ता, और ये जो है ड्राई स्पाइसेस है जैसे एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार एक चम्मच में नमक लेके रखी हूँ। मैंने आलू को एक बाउल में शिफ्ट कर लिया है। अब इसमें हम मैश करेंगे आलू को, तो हाथ में या फिर इस तरह से कोई हैंड मैशर से आप इसे मैश कर दें। ये देखिए आलू को मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। अब इसमें स्वाद अनुसार हमें आधी चम्मच करीब मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ, आप आपके हिसाब से नमक ले इसमें। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे आलू को नमक के साथ। बिना आलू के मसाले के भी आप अंडे के पकौड़े बना सकते हैं, लेकिन उसमें क्या लगता है ना, थोड़ी सी अंडा जो है फीकी लगती है, इसलिए मैं इसमें आलू के मसाले यूज़ कर रही हूँ। आलू को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसकी हम मसाले बनाएंगे। तो मैंने इधर गैस पे कढ़ाई रख दी है। ये जैसे ही गर्म होती है इसमें एक से डेढ़ चम्मच करीब में तेल यूज़ करेंगे और तेल गर्म होते ही मैं इधर छोटी चम्मच करीब जीरा और एक चुटकी भर हींग ऐड कर रही हूँ। जीरा को अच्छे से चटकने देते हैं, फिर हम इसमें ऐड कर लेंगे हरी मिर्च और साथ साथ मैं इसमें कड़ी पत्ता भी यूज़ करूँगी जिसे फ्राई कर लूँगी। और फिर हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन की पेस्ट और अदरक लहसुन पेस्ट को भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे तेल में, ताकि इसकी कच्चा flavor जो है वो हट जाए। अदरक लहसुन का जो पेस्ट है वो अच्छे से भुन गया है, तो मैं इसमें अभी प्याज को ऐड करके फ्राई करूँगी। गैस की फ्लेम जो है हमारी लो टू मीडियम पे है। हमें बिल्कुल प्याज को सॉफ्ट नहीं करना है, हल्का सा भुनेंगे जैसे थोड़ी सी कलर उसकी चेंज हो, फिर हम इसमें सूखे स्पाइसेस जो है वो ऐड कर लेंगे। प्याज हमारी भुन गया है, ज़्यादा सॉफ्ट तो करना नहीं है हमें, तो इसमें अभी सूखे मसाले सारे जितने भी लिए थे वो ऐड कर लेंगे। एक बार इसे अच्छे से मिक्स करके दो मिनट के लिए इसे भी भून लेंगे। मसाले हमारे बिल्कुल अच्छे से भुन गया है। अब जो आलू के पेस्ट बना के रखे थे उसे ऐड करेंगे। तो गैस की फ्लेम लो ही रखें, नहीं तो आलू जो है जलने लग जाएगा। इसमें ध्यान रहे कोई पानी हमें ऐड नहीं करना है, आलू की हमें एक के ऊपर कोटिंग करना है। अगर पानी ऐड कर लेंगे तो कोटिंग अच्छे से नहीं होगा, तो ड्राई में ही हमें इसे मिक्स करना है। इस मसाले के साथ ही आलू को मिक्स करना है।
ये देखिए आलू की जो मसाले हैं वो बिल्कुल अच्छे से बन गया है। हमने नमक भी पहले से डाले थे, मसाले में भी नमक डाले थे, ये बिल्कुल परफेक्ट है अभी। तो अब मैं इसे ढक लूँगी थोड़ी देर, क्योंकि बाकी का आगे का प्रोसेस करेंगे तो मैं गैस की फ्लेम को भी ऑफ़ कर रही हूँ। आलू की मसाले की मैंने इस तरह से एक बाउल में शिफ्ट कर लिया है, ये बिल्कुल ठंडा होने लग गया है। तो अब हमें अंडे को देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पे सात उबले हुए अंडे लेके रखी हूँ, इसकी छिलका भी मैंने निकाल दिया है। तो इसको ना हमें बीच में से कट करनी है। एक को बीच में से हमें कट लगानी है तो कट लगाने के लिए मैं नाइफ़ की हेल्प ले रही हूँ। तो ये कुछ इस तरह से हमें बीच में कट लगानी है इसे। तो सेम प्रोसेस में मैं सारे अंडे को कट कर लूँगी और फिर हमें इसमें आलू के साथ अच्छे से कोटिंग करेंगे। अब ना हमें थोड़ा पोर्शन आलू हाथ पे अपनी लेना है और एक के ऊपर इस तरह से हमें लगाएंगे जैसे ये एक ओवल शेप में एकदम एक ही पूरा शेप में हमें नज़र आए। तो ये देखिए कुछ इस तरह से आधा जो एग है ये एकदम फुल शेप में नज़र आए। तो आपको भी आलू इस तरह से लगाना है। तो ये देखिए कुछ इस तरह से हाथ में थोड़ी सी एडजस्ट कर लेंगे तो ये आराम से बन जाता है। आपकी मर्ज़ी, आप कुछ भी शेप दे सकते हैं, लेकिन इस तरह से करने से अच्छा लगता है देखने भी और खाने में भी। तो मैं एक बार वापस करके दिखाती हूँ। इसे जब फ्राई करेंगे तो भी आसान होता है, आलू की स्टफिंग भी नहीं बाहर आता है और खाने में भी मिक्स टेस्ट आते हैं अंडा और आलू के मसाले के साथ। तो इस तरह से सेम प्रोसेस में मैंने सारे अंडे को तैयार करके रखूँगी, फिर हम इसको फ्राई करेंगे। ये देखिए मैंने पूरा तैयार कर लिया है अंडे और आलू को मिला के। तो ये देख सकते हैं इसकी शेप बहुत अच्छे से आया है, जैसे ये पूरा एक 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 शेप में आया हुआ है। तो अब हम इसे तेल गरम करेंगे और फ्राई करेंगे इसको। एक को डीप करने के लिए एक बैटर प्रिपेयर करना है हमें। तो एक बाउल में मैं एक कप बेसन ले रही हूँ, आधे कप मैदा ले रही हूँ और टू टू थ्री टेबल स्पून ये कॉर्नफ्लोर है। तो ये सारे मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस पर ड्राई स्पाइसेस भी हमें कुछ ऐड करना है। तो जैसे ये स्वाद अनुसार एक चम्मच नमक है, ये एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच हल्दी पाउडर और ये एक चम्मच धनिया पाउडर और चुटकी भर हींग ले रही हूँ। तो ये सारी चीज़ को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक ठीक सा बैटर हमें इसे बनाना है। तो एक साथ ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे। तो इसमें वन टेबल स्पून मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर रही हूँ। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक ठीक सा बैटर प्रिपेयर करेंगे ताकि हमें एक को अच्छे से डीप करके फ्राई करने में आसान हो। तो ये देखिए कुछ इस तरह से ये बैटर बन के तैयार हो गया है। फ्राई करने के लिए फ्राई पैन बिठा दिया है, इसमें तेल भी डाल रही हूँ। तेल को अच्छे से गर्म होने देते हैं, लेकिन उससे पहले एक को अच्छे से बैटर में डीप करेंगे इस तरह से स्पून की हेल्प से। स्पून की हेल्प से निकालेंगे तो अच्छे से निकल भी जाता है ये बैटर से। तो इस तरह से कुछ निकाल के डायरेक्ट तेल की कढ़ाई पे हम डालेंगे। गैस की फ्लेम जो है लो टू मीडियम पे है। जितनी आप कंफर्टेबली फ्राई कर सकते हैं उतनी एक डालें। मैं इसमें पाँच एक को डाल रही हूँ एक साथ और एक साइड एक साइड को अच्छे से फ्राई होने देते हैं दो मिनट। उसके बाद हम दूसरी साइड को फ्लिप करेंगे कुछ इस तरह से।
ये देखें, दोनों साइड अच्छे से फ्राई हो गया है, कलर भी चेंज होने लग गया है। तो इसे प्लेट में शिफ्ट कर लेंगे एक टिश्यू पेपर के ऊपर, ताकि जो इसके एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। और सेम प्रोसेस में जितनी भी एग है हमारे पास, मैं उसे फ्राई कर लूँगी। बहुत अच्छे से क्रिस्पी लुक आ रहा है इसमें। अभी हम बाकी को भी फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, मैंने सारी एग को फ्राई करके प्लेट में निकाल दिया है। अब इसका गार्निशिंग करते हैं। तो गाइस, आज की हमारी ये रेसिपी बनके बिल्कुल तैयार हो गया है। बहुत यमी लुक आ रही है, बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही ये सॉफ्ट लग रहा है। जब कोई भूख लगी हो और झटपट कुछ बना के खाना है तो ये रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट है। आप भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। मैं इसकी गार्निशिंग थोड़ी सी राउंड कटिंग ओनियन, लेमन, थोड़ी सी ग्रीन चटनी और टमाटो केचप के साथ की हूँ। आपकी पसंद से आप कैसे भी सर्व करके खा सकते हैं। आज की रेसिपी कैसे लगी आपकी स्पेशल फीडबैक मेरे कमेंट सेक्शन में देख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और आप मेरे चैनल पर न्यू है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर रखने के लिए बिल्कुल मत भूलिए, ताकि मेरे वीडियो की आने वाली जो भी नोटिफिकेशन है आपके पास पहुंच सके। तो फिर मिलते हैं इस तरह से एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।